Hello BSc third year students, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। My name is Ashish giri. आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 3rd year Zoology के 5th Semester के Second paper में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है diversity of chordates and comparative anatomy. Students, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस कवर कर चुका हूं जो कि आपके एग्जाम पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो चैनल के अंदर जाकर देख सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे आप डायरेक्ट उस प्लेलिस्ट तक पहुंच जाएंगे। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Subclass prototheria के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये डिस्कस करते हैं कि प्रोटोथीरिया से रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं एग्जाम पेपर में। तो आपसे जनरली शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाएगा प्रोटोथीरिया। अब आपके पास जितनी भी इंफॉर्मेशन है प्रोटोथीरिया के रिगार्डिंग वही आपको एक्सप्लेन करना पड़ता है। कई बार शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि प्रोटोथीरिया और मेटाथीरिया में डिफरेंस क्या है, तो वहां पर आपको डिफरेंस लिखना पड़ेगा। कई बार प्रोटोथीरिया से क्वेश्चन आता है कि दो अंडे देने वाले स्तनधारियों के नाम मेंशन कीजिए, तब आपको वहां पर मेंशन करना पड़ेगा एकेडीना और प्लेटिपस का नाम, ठीक है, जो कि आज के जीवित एग्जाम्पल है, जो इस समय भी जीवित है, ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं, राइट। तो प्रोटोथीरिया से क्वेश्चंस इस तरीके से पूछे जाते हैं। कई बार सेक्शन बी में आपसे लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है 5 नंबर में, प्रोटोथीरिया के जनरल कैरेक्टर को मेंशन करो। तो देखिए यहां पर मैं कवर करूंगा पूरा प्रोटोथीरिया का लॉन्ग क्वेश्चन, इससे आपका शॉर्ट क्वेश्चन भी तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट्स, हेडिंग डाल लीजिए प्रोटोथीरिया। इसमें आपको लिखना है कि Subclass prototheria अंडे देने वाले स्तनधारियों का समूह है, एक ग्रुप है जो कि जुरासिक युग के अंतिम काल से भी पूर्व स्तनधारियों की मुख्य शाखा के आधार से अलग हो गए थे। एकेडिना और प्लेटिपस आदि कुछ इसके जीवित उदाहरण हैं जो आज भी जीवित हैं, जो विशेष रूप से केवल ऑस्ट्रेलिया में ही पाए जाते हैं। इन्हें सामूहिक रूप से ऑर्डर मोनोट्रीमेटा में रखा गया और इनके विशिष्ट गुण निम्न प्रकार से हैं, जैसे कि नंबर फर्स्ट डिस्ट्रीब्यूशन। देखिए प्रोटोथीरिया के जनरल कैरेक्टर कई बार स्टूडेंट कहते हैं कि सर हम याद तो करते हैं लेकिन बाद में एग्जाम पेपर में भूल जाते हैं। उसको याद रखने की टेक्निक्स क्या है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। पहले मैं इसको कवर कर लेता हूं। डिस्ट्रीब्यूशन यानी इसका डिस्ट्रीब्यूशन पूरी दुनिया में कहां कहां पाए जाते हैं उसके बारे में बात करते हैं। प्रोटोथीरिया स्तनधारी जो है, स्तनधारी से मतलब समझते हैं, यानी ये एक ऐसे एनिमल है जो कि अंडे देने के साथ साथ मैमल्स भी हैं, यानी स्तनधारी भी हैं, ठीक है। इनमें मेमोरी ग्लैंड्स भी पाए जाते हैं। तो प्रोटोथीरिया स्तनधारी ऑस्ट्रेलिया, तस्मानिया, न्यू गिनी तथा समीप के द्वीपों में, यानी आसपास के जो द्वीप हैं उन वहां पर पाए जाते हैं, जहां स्तनधारियों का और अधिक विकास नहीं हो सका। इसके बाद आता है हैबिट एंड हैबिटाट। ये रात्रिचर है, यानी रात में भोजन की तलाश में निकलते हैं। ये रात्रिचर तथा बिलों में रहने वाले स्थलचर या जलीय स्तनधारी यानी कि एक्वेटिक मैमल्स भी ये कहलाते हैं, जो कि मुख्य रूप से कीट भक्षी होते हैं। यानी कि मेनली क्या करते हैं, जो इंसेक्ट रहते हैं यानी कि कीट पतंगे होते हैं उनको ये खाते हैं।
इसके बाद अब हम देखते हैं इनका एक्सटर्नल फीचर्स, यानी ये बाहरी रूप से कैसा दिखाई पड़ते हैं, इनकी बॉडी का शेप साइज कैसा है। तो इनका शरीर मोटा होता है तथा सघन रूप से बालों से ढका रहता है। बाह्य कर्ण या पिन्ना जो है इनमें अनुपस्थित होता है। हम क्यों यहाँ पर कंसीडर कर रहे हैं बाह्य कर्ण या पिन्ना को? क्योंकि हम स्तनधारियों के अंदर डिस्कस कर रहे हैं इनको। हम लोग कंसीडर कर रहे हैं कि ये मैमल्स के अंदर आ रहे हैं, तो मैमल्स से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो सब हम लोग कंसीडर करके चलेंगे। ऑर्निथोरिंकस में ऊपरी जबड़ा पिचकी हुई चोंच के समान थूथन यानी मजल में प्रवर्धित रहता है, किंतु टेकाइग्लोसस में जबड़े रोस्ट्रम में परिवर्धित होते हैं। त्वचा घने बालों के आवरण से ढकी रहती है तथा बालों के बीच-बीच में कंटक होते हैं। पूंछ छोटी व चौड़ी होती है। मेल में यानी नर में प्रत्येक पश्चपाद में एक छिद्रित हॉर्नी स्पर होता है। स्तनों में टिट्स का अभाव होता है, जो मेमरी ग्लैंड्स होते हैं उनमें टिट्स का अभाव होता है। अब हम बात करते हैं बॉडी कैविटी के बारे में, यानी देह गुहा के बारे में। तो बॉडी कैविटी क्षैतिज पेशीय डायफ्राम द्वारा अग्रवक्ष यानी थोरेसिक कैविटी तथा एब्डोमिनल कैविटी में डिवाइड रहती है। बॉडी कैविटी को डिस्कस करने के बाद अब हम डिस्कस करेंगे इनके स्केलेटन के बारे में, यानी कि Subclass prototheria के अंदर पाए जाने वाले जो एनिमल्स होते हैं इनके अंदर बोन्स का अरेंजमेंट कैसा है, कैसा इनका कंकाल तंत्र है और इसमें किस प्रकार की अस्थियां या बोन्स पाई जाती हैं। तो इसमें आपको लिखना है स्टूडेंट्स, इनकी जो खोपड़ी होती है उसमें दो कॉन्डाइल प्रेजेंट रहते हैं, तो इसे हम कहेंगे डाइकोंडाइलिक या हिंदी में कहेंगे द्विकंदी होती है। कपाल की अस्थियों के बीच के सीवन जो सटर होते हैं वो अस्पष्ट होते हैं। एलिस्किनोइड अस्थि यानी ये जो बोन्स रहती है वो अनुपस्थित होती है, किंतु मैमेलियन टेरिगोइड बोन्स के साथ ही एक एक्टोटेरिगोइड या एकिडीना टेरिगोइड इसमें प्रेजेंट रहती है, उपस्थित होती है। नेत्र कोटर टेम्पोरल फोसा के साथ मिले होते हैं। टिम्पेनिक बुल्ला अनुपस्थित होता है तथा मेलियस इनकस जो होते हैं वो अपेक्षाकृत बड़े होते हैं। यानी कि हम यहाँ पर जो मैमल्स में पाए जाने वाली बोन्स है उनका कंपैरिजन भी कर रहे हैं। इसमें आपको आगे लिखना है, प्रत्येक मैंडिबल एक डेंट्री अस्थि का बना रहता है जो कि दंत विहीन होते हैं। कशेरुकों में एपिफाइसिस का पूर्ण अभाव होता है तथा पसलियों में केवल एक शीर्ष होता है। कोराकोइड तथा एपिकोराकोइड अस्थियां सुविकसित होती हैं। टी के समान एक इंटरक्लेविकल अस्थि भी उपस्थित होती है। श्रोणी मेखला में अतिरिक्त यानी एक्स्ट्रा एपीफ्यूबिक बोन प्रेजेंट रहती है। एसिटाबुलम छिद्रित होती है तथा इस्चिया एवं प्यूबिस जो होती है वो अधर सिम्फाइसिस पर परस्पर फ्यूज रहती है, समेकित होती है। अस्थियों को डिस्कस करने के बाद अब हम डिस्कस करेंगे इनके सर्कुलेटरी सिस्टम यानी कि परिवहन तंत्र के बारे में। तो इनका जो हार्ट रहता है वो फोर चैम्बर में डिवाइड रहता है, चार वेस में होता है, किंतु अलिंद निलय कपाट मस्कुलर तथा अपूर्ण होता है तथा कॉर्डी टेंडिनी अनुपस्थित होते हैं। एडल्ट में यानी प्रौढ़ में केवल वाम आयोटिक आर्क बनी रहती है। ये पार्शियल रूप से यानी आंशिक रूप से समतापी स्तनधारी होते हैं जिनके शरीर का तापमान 24 से 28 डिग्री सेल्सियस के बीच होता है। इनमें जो लाल रुधिर कणिकाएं होती हैं, रेड ब्लड कार्पसल्स या जिसे आप शॉर्ट फॉर्म में कहते हो आरबीसीज, ये जो है अकेंद्रकीय होती है, यानी कि इसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद आगे हम डिस्कस करते हैं इनके नर्वस सिस्टम के बारे में। तो मस्तिष्क इनका जो होता है वो अपेक्षाकृत कम विकसित होता है, कार्पस कैलोसम अनुपस्थित होता है, किंतु अग्र संयोजनी आकार में बड़ी होती है। क्लोकिया इसमें कम कुंडलित होती है। यदि हम बात करें इनके यूरोजेनिटल सिस्टम के बारे में यानी जनन मूत्र तंत्र के बारे में, तो इसमें आपको लिखना है वृक्क प्रचविक जो है मेटानेफ्रिक टाइप के होते हैं। मूत्रवाहिनी जनन मूत्र साइनस में खुलती है, किंतु यह पेनिस में नहीं जाती। वर्षण यानी जो टेस्टिस होते हैं वो उदर में स्थित होते हैं। सीसन यानी जो पेनिस होता है वो कार्पस स्पोंजियोसम तथा कार्पस फाइब्रोसस का बना होता है। आगे नोट डाउन करेंगे स्टूडेंट्स, इसमें एक खांच होती है जिससे कि शुक्राणु यानी जो स्पर्म्स होते हैं वो बाहर निकलते हैं, किंतु यूरिन जो होता है यानी मूत्र इसके द्वारा बाहर नहीं आता। दाहिना अंडाशय अपविकसित होता है और अंडवाहिनियां अलग-अलग रूप से क्लोएका में खुलती हैं। योनि तथा गर्भाशय अनुपस्थित होता है। इसके बाद यदि हम बात करें डेवलपमेंट के बारे में, यानी इसमें डेवलपमेंट या वर्धन कैसे होता है, तो इसमें लिखना है कि इसमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, यानी कि स्पर्म फीमेल बॉडी के अंदर रिलीज किए जाते हैं। अंडे बड़े तथा पीतक युक्त यानी उसमें योल्क प्रेजेंट रहता है तथा एक सख्त एवं लचीले खोल में बंद रहता है। क्लीवेज जो है इसमें मीरोब्लास्टिक टाइप का होता है, ठीक है। अब अगर हम थोड़ा सा स्टूडेंट डिस्कस करें कि ये रेप्टिलिया से कैसे एफिनिटी को शो करते हैं, तो वो भी आप लोग पॉइंट नोट डाउन कर सकते हैं। हालांकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मान लीजिए कि आपके एग्जाम पेपर में पांच नंबर में लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया जाए कि जो Subclass prototheria के एनिमल्स होते हैं ये कैसे रेप्टिलिया के साथ एफिनिटी को शो करते हैं, तो इसमें आपको लिखना होगा। ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसको आप लोग लिख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। जैसे कि ये अंडे देने वाले ओविपेरस स्तनधारी होते हैं, इसमें जो बाह्य कर्ण है वो पिन्ना अनुपस्थित होता है, खोपड़ी की अस्थियों में सीवन जो होते हैं या जो सटर होते हैं वो अस्पष्ट होते हैं, प्रीमोलर उल्टी घंटी के आकार की होती है, एकेडीना टेरिगोइड के रूप में अतिरिक्त टेरिगोइड अस्थियां इसमें प्रेजेंट रहती है, जिसकी तुलना में रेप्टाइल्स की एक्टोटेरिगोइड अस्थियों से की जा सकती है। टिम्पेनिक बुल्ला अनुपस्थित होता है तथा टिम्पेनिक अस्थि छल्लेनुमा होती है। कशेरुकों के बीच में सिम्फाइसिस अनुपस्थित होते हैं। पसलियां एक शीर्ष वाली होती हैं। अंश मेखला रेप्टिलियन अंश मेखला की प्रारूपी होती है, जिसमें सुविकसित क्लेविकल कोराकोइड तथा प्री कोराकोइड होते हैं। इसके बाद टी के समान इंटरक्लेविकल या एपिस्टर्नम इसमें अनुपस्थित होती है। अधर सिम्फाइसिस इस्चिया एवं प्यूबिस के बने होते हैं। एसिटाबुलम छिद्रयुक्त होती है। कार्पस कैलोसम अनुपस्थित होता है तथा अग्र संयोजनी मस्तिष्क के अंदर सुविकसित होती है। आंतरिक कर्ण के कोकिलिया में लेजिना होता है। अलिंद निलय कपाट जो होता है वो अपूर्ण होता है। मूत्रवाहिनी मूत्र जनन साइनस में खुलती है। क्लोएका उपस्थित होता है। टेस्टिस उदर में होते हैं। शिशन की जो संरचना है वो रेप्टिलियन प्रकार की होती है। तो ये Subclass prototheria के कुछ ऐसे कैरेक्टर स्टूडेंट जो कि रेप्टिलिया से एफिनिटी शो करते हैं। तो ये सब पॉइंट आप लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं यदि एफिनिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस आए कि Subclass prototheria के एनिमल्स जो है या मैमल्स जो है वो कैसे रेप्टीलिया के साथ एफिनिटी शो करते हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स आप लोग लिख सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम मेटाथीरिया को भी कवर करेंगे क्योंकि वो भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। Bye bye, tata.